हेलो दोस्तों, मेरा नाम है CA Vishal Raheja और आज हम बात करेंगे Works Contract के बारे में। 18 जुलाई से क्या रेट चेंज हुए हैं Works Contract के लिए, ConstructionServices के लिए, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि 18 जुलाई से क्या-क्या चेंजेस इंप्लीमेंट होने हैं ConstructionServices और Works Contract Services के लिए, क्या-क्या बदलाव जीएसटी रेट में किए गए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। 13 जुलाई को एक नोटिफिकेशन आया जिसने काफी सारे चेंजेस इंट्रोड्यूस किए। इस नोटिफिकेशन ने मास्टर नोटिफिकेशन ग्यारह बटा दो हज़ार सत्रह सेंट्रल टैक्स रेट जो कि 28 जून 2017 को इशू की गई थी, उसमें काफी बदलाव किए। काफी चेंजेस इस नोटिफिकेशन के अंदर लाए गए हैं। लेकिन ये नोटिफिकेशन में जो चेंजेस आए हैं इससे रेट ऑफ टैक्स तो इंक्रीज हुआ है, लेकिन इस नोटिफिकेशन को काफी आसान सरल बना दिया गया है, जिसे समझना बहुत आसान हो जाएगा 18 जुलाई के बाद। इसमें जो जो चेंजेस किए गए हैं हम उसको डिस्कस करेंगे। ये बेसिकली इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जो ConstructionServices और Works Contract Service से रिलेटेड चेंजेस इंट्रोड्यूस किए गए हैं जो एप्लीकेबल होने हैं 18 जुलाई के लिए। हम इसे बिल्कुल आसान भाषा में समझेंगे ताकि वर्क्स कॉन्ट्रैक्टर्स को भी या सब कॉन्ट्रैक्टर्स को भी ये वीडियो आसानी से समझ में आ जाए। पहले क्या होता था, गवर्नमेंट ने जब ये नोटिफिकेशन इशू किया तो ConstructionServices को हेडिंग 9954 में रखा गया और उसके अंदर बहुत सारी एंट्रीज डाली गई। सीरियल नंबर 3 जो था उसके अंदर जो ConstructionServices को बिलोंग करता था उसमें बहुत सारी सर्विसेज की क्लासिफिकेशन की गई, जैसे कि अगर कंपोजिट सप्लाई होगी Works Contract की तो उसे बांटा गया कि अगर आप कैनाल, डैम, कोई हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट बनाते हैं तो उस पे क्या रेट्स होंगे, अगर आप कोई रोड, ब्रिज बनाते हैं तो उसको अलग एंट्री में डाला गया। इसी तरीके से आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पर, अगर कोई रेजिडेंशियल कॉम्प्लेक्स है रेलवे का, मोनोरेल को अगर हटा दें तो उसके अलावा रेलवे का कोई कॉन्ट्रैक्ट है, लो कॉस्ट हाउसिंग प्रोजेक्ट है तो उसे अलग एंट्री में रखा गया। तो इसी तरीके से बहुत सारी एंट्रीज थी जिसपे रेट किसी पर 5%, किसी पे 12% और किसी पे 18% था। लेकिन अब अमेंडमेंट आने के बाद इन रेट्स को रैशनलाइज कर दिया गया है। अब बहुत लिमिटेड सर्विसेज ऐसी हैं जिन पे 5% रेट है, अदरवाइज सबके ऊपर 12 या 18 ही रेट रह गया है। और अगर हम बात करें मैक्सिमम सर्विसेज अब 18% में चली गई हैं। 12 के अंदर भी सिर्फ 2 सर्विसेज हैं जिन्हें अभी 12 में रखा गया है, अदरवाइज बाकी सभी सर्विसेज को इन्होंने 18% में मूव कर दिया है। तो चलिए समझते हैं कि इन्होंने कहां पर क्या-क्या बदलाव किस तरीके से किए हैं।
सिर्फ अभी दो एंट्रीज, एंट्री नंबर सात और एंट्री नंबर नौ को इन एक्ट सेम रखा गया है, उसके अंदर रेट में चेंज लाया गया है। ये एंट्री नंबर सात कहती है अगर कोई Works Contract की कंपोजिट सप्लाई है जो प्रीडोमिनेंटली अर्थ वर्क को बिलोंग करेगी, यानी कि पचहत्तर परसेंट अर्थ वर्क होगा और वो सर्विसेज दी जाएगी सेंट्रल गवर्नमेंट को, यूनियन गवर्नमेंट को या लोकल अथॉरिटी को, तो उसका रेट पांच से बढ़ा करके बारह कर दिया गया है। उसी तरीके से अगर कोई सब कॉन्ट्रैक्टर यही सर्विसेज जो सात नंबर में भी हमने डिस्कस की प्रोवाइड करता है मेन कॉन्ट्रैक्टर को, जो आगे वो सर्विस देगा सेंट्रल गवर्नमेंट को, स्टेट गवर्नमेंट को, यूनियन टेरिटरी को या लोकल अथॉरिटी को, तो उसका रेट पांच से बढ़ा करके बारह कर दिया गया है। इसके अलावा इस एंट्री, इस आ, जो सीरियल नंबर तीन था, इसके अंदर जो भी एंट्रीज थी तीन से लेकर के ग्यारह तक, उसमें से सात आठ एंट्रीज का ओमिट, ओमिशन कर दिया गया है। उसके अंदर दो एंट्रीज ऐसी हैं जो एक ई कॉमर्स से रिलेटेड है जिसे हम यहाँ डिस्कस नहीं कर रहे, और एक ऑयल एंड एक्सप्लोरिंग से रिलेटेड है उसे हम यहाँ पे डिस्कस नहीं कर रहे, जहां पे रेट अभी भी पांच परसेंट है। अदरवाइज बाकी सब जगह जो Works Contract हैं कंस्ट्रक्शन सर्विस के, जो कंपोजिट सप्लाई गवर्नमेंट को दी जाती हैं या और कोई कंस्ट्रक्शन सर्विसेज दी जाती हैं, कुछ लिमिटेड सर्विसेज को छोड़कर जो सीरियल नंबर वन में आती हैं। वन के अंदर सर्विसेज कौन सी आती हैं? वन में आती हैं रेरा वाले प्रोजेक्ट्स, रेजिडेंशियल प्रोजेक्ट्स, कुछ उनको अगर उन सबको छोड़ दें तो बाकी सबके ऊपर rate of tax नौ परसेंट सीजीएसटी, नौ परसेंट एसजीएसटी, कुल मिलाकर अठारह परसेंट कर दिया गया है बारह से बढ़ा करके। तो अब अगर हम इसको आसानी से समझें कि क्या बदलाव हुए और करंटली क्या स्कोप रहेगा Works Contract का, अगर आपका वर्क कॉन्ट्रैक्ट जो प्रीडोमिनेंटली अर्थ वर्क से रिलेटेड है और वो सर्विस सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट या लोकल अथॉरिटी को दी गई है, और वो सर्विस चाहे कॉन्ट्रैक्टर ने दी हो चाहे सब कॉन्ट्रैक्टर ने दी हो, तो उसका रेट बारह हो जाएगा, जो अभी तक सत्रह जुलाई तक पांच परसेंट रहने वाला है। अठारह जुलाई से वो रेट बढ़ा करके बारह कर दिया गया है। उसके अलावा जितनी भी कंस्ट्रक्शन सर्विसेज हैं, कुछ लिमिटेड सर्विसेज जो सीरियल नंबर वन में आती हैं उनको छोड़ करके बाकी सभी सर्विसेज को एक कॉमन रेट अठारह परसेंट कर दिया गया है। अब डिस्कस कर लेते हैं कि ऐसी कौन-कौन सी सर्विसेज हैं जिनको ओमिट किया गया, जिनके ऊपर रेट पहले बारह था और उन्हें बढ़ा करके अठारह कर दिया गया, ताकि सभी को आसानी से समझ आ जाए कि किन-किन सर्विसेज में चेंज आया है। अगर कोई वर्क कॉन्ट्रैक्ट है जो हमने गवर्नमेंट को प्रोवाइड किया था, जो बिलोंग करता था अगर हम कोई इंस्टॉलेशन का काम करते हैं सिविल स्ट्रक्चर के ऊपर, या फिर हम कोई educational institution, clinical, art, cultural establishment, residential complex का बनाते हैं, उस सिचुएशन में रेट पहले 12 था जिसे बढ़ा करके 18 कर दिया गया। पहले प्रोवाइड किया गया था एंट्री नंबर 5A के अंदर और 5 के अंदर कि अगर कोई भी वर्क अगर हमारा अफोर्डेबल हाउसिंग प्रोजेक्ट का होगा, हाउसिंग स्कीम होगी कोई गवर्नमेंट की उसका होगा, या लो कॉस्ट हाउसिंग प्रोजेक्ट होगा जिसका कारपेट एरिया 60 स्क्वायर मीटर होगा, इन सभी प्रोजेक्ट्स को जो अफोर्डेबल हाउसिंग स्कीम में थे या फिर कोई सिंगल रेजिडेंशियल यूनिट थी, रेजिडेंशियल कॉम्प्लेक्स का जो पार्ट नहीं थी उसको, रेलवे का कोई भी वर्क था एक्सक्लूडिंग मोनोरेल, उसके ऊपर रेट 12 था, उसे भी ओमिट कर दिया गया, उस एंट्री को हटा दिया गया। हटाने का मकसद जो यहाँ पर है वो ये है, एंट्री को वहाँ से रिमूव किया गया और उसे जनरल एंट्री में डाल दिया गया, जिसके तहत इस सर्विसेज का रेट 18 हो जाता है, क्योंकि इसे यहाँ से रिमूव कर दिया गया है। उसके अलावा हमने जैसे शुरू में बात की थी, कोई भी सर्विसेज वर्क जो हमारे सिविल स्ट्रक्चर से रिलेटेड है, इकोनॉमिक वीकर सेक्शन को हाउसेस प्रोवाइड कराने का हो, कोई भी स्कीम जो हाउसिंग प्रधानमंत्री आवास योजना किसी चीज से रिलेटेड हो, इन सभी के लिए पहले जो रेट हमारा 12% प्रिस्क्राइब किया गया था वो एंट्री भी डिलीट कर दी गई है। कोई भी वर्क अगर हम रोड, ब्रिज, टनल इस तरीके का कोई भी काम कर रहे थे, कोई भी ऐसा सिविल स्ट्रक्चर या वर्क जो किसी scheme Jawaharlal Nehru national urban renewal mission में या राजीव आवास योजना में आ रहा था, या इस तरीके से जो भी हम बाइफर्केशन पढ़ते थे जो एक काफी कंफ्यूजन क्रिएट करता था कि कब हमें पढ़ना है, हमें अलग-अलग एंट्रीज पढ़नी पड़ती थी, क्या हमारा जो स्कोप ऑफ वर्क है वो इसमें फॉल कर रहा है या नहीं कर रहा, अब वो सब की रिक्वायरमेंट खत्म हो चुकी है, क्योंकि इन सभी एंट्रीज को एंट्री नंबर 3, 4, 5, 5 ए, 6 और 9 और इसके रिलेटेड जो कॉरेस्पॉन्डिंग रेट्स है उन एंट्रीज को हटा दिया गया है। सिर्फ दो ही ऐसी एंट्रीज बची हैं जिसके अंदर अब रेट 12 आ जाता है। वो दो एंट्रीज हैं अर्थ वर्क से रिलेटेड, चाहे कॉन्ट्रैक्टर दे या सब कॉन्ट्रैक्टर दे, और वो मेजर 75% से ज्यादा अर्थ वर्क हो तभी 12 रेट है। अदरवाइज इन सर्विसेज के ऊपर, Works Contract Services के ऊपर सीधा 18% रेट है। कोई ज्यादा बाइफर्केशन, ज्यादा कुछ कंफ्यूजन बचा नहीं है, इसे बिल्कुल आसान कर दिया गया है। उम्मीद करता हूं कि आपको जो चेंजेस आए हैं Works Contract में जो 18 जुलाई से एप्लीकेबल होने हैं समझ आ गए होंगे। अगर आपका कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक एंड शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।